तो देखिए बहुत ही प्यारा डिजाइन बनाए हैं इसको बनाना बहुत ही आसान है बहुत ही जल्दी बन जाता है देखिए पीछे से इस तरीका से दिखता है आगे इस तरीका से तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं पहले इसको चैन बना करके त्यार करेंगे साथ चैन बना लेंगे देखे साथ चैन बना लिए अब पहला वाला में इसको इस तरीका से बीन करके आउ गोल त्यार कर लेंगे देखे इस तरीका से त्यार कर लेंगे फिर यहां तीन चैन बना लेंगे अब इसी में से एक दो तीन चार चार फंदा निकालेंगे इसको एक ही बार में बंद कर देंगे फिर एक दो तीन तीन चैन बना लेंगे फिर उसी में से चार फंदा निकालेंगे एक, दो, तीन, चार चार फंदा निकाल लिए उसे में से एक ही बार में इसको सारा को बंद कर लेंगे फिर तीन चैन बना लेंगे फिर तीन चैन बना लागवाद फिर उसी तरीका से चार फंदा निकाल लेंगे एक ही बार में बंद कर लेंगे फिर यहां तीन चैन बना लेंगे तीन चैन बनाएंगे और फिर चार फंदा उस तरीका से निकाल के एक ही बार में बंद करेंगे उसी तरीका से बनाते हुए यह पूरा एक राउंड यह पूरा इसी तरीका से बनाएंगे अब तीन चैन बना लेंगे तो देखे दू तीन चार बनाएंगे चार और बना लेंगे इसी तरीका से तो देखे आठ बनके तैयार हो गया आठ फुल इसी तरीका से बना लेना है दो, चार, छो, आठ फुल बनाए है अब यहाँ देखिए दूसरा डलेगा यहाँ से दो, तीन, तीन चैन बना लिए अब यहाँ देखिए पहला जाली में इसको इस तरीका से चार बर फंदा निकालेंगे इसको सारा को एक ही बार में बंद कर लेंगे फिर यहाँ दो, चैन बना लिए फिर उसी फंदा में डाल करके फिर चार फंदा निकालेंगे एक ही बार में इसको बंद कर देंगे फिर एक दू तीन तीन चैन फिर बना लिए अब आगे बला जाली में देखिए यहाँ फंदा इस तरीका से लेके एक दो तीन और चार चार फंदा निकाल लिए अब यहाँ एक दो चैन डाल लेंगे और आगे बला जाली में फिर से उसी तरीका से चार फंदा निकालेंगे और एक ही बार में बंद कर देंगे फिर यहाँ चैन बना लेंगे दो चैन बना लेंगे फिर उसी फंदा में चार फंदा निकालेंगे आग एक ही बार में उसको बंद कर देंगे चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्क्राइब करिएगा लाइक करिएगा वीडियो को सेयर करिएगा अब वीडियो पूरा देखिएगा फिर तीन चैन बना लिए आगे वला में फिर एक फंदा चैन का इसमें बिसेश त्यान रखना है चैन घट बढ़ जाएगा तो उसमें जूरी शिकुरन टाइप के आ जाएगा चार फंदा इस तरीका से बना लेना है इसी तरीका से इधर भी बना लेंगे पूरे में इसी तरीका से बनेगा दो फिर अगला जाली में सारा जाली में इसी तरीका से बनेगा एक में चार फंदा निकालेंगे इस तरीका से और एक ही बार में बंद कर देंगे और दूसरा में चार फंदा बना लेंगे दू चैन बनाएं फिर उसी फंदा में चार फंदा और निकाल करके बनाएंगे अचारों को एक ही बार में बंद कर लेंगे फिर से चैन तीन चैन फिर से बना लिएंगे अगला फंदा में फिर चार फंदा बना लेंगे देखिए इसी तरीका से बनाते हुए पूरा गोल बना लिए वीडियो को पूरा अच्छास देखिएगा बहुत ही असानी से बन जाएगा अस्टेप आए अस्टेप सारा चीट बनाए हैं तो वीडियो पूरा देखिएगा और बनाएगा फिर दूसरा धारे में देखिए इस तरीका से चार फंदा बनाएं अचारों को एक ही बार में बंद कर लिए अब यहां कि दो तीन यहां तीन चैन बनाए हैं अब फिर अब उसी जाली में फिर से चार फंदा निकाल लेना है फिर दो चैन बना लिए दो चैन बना लिए अब आगे बना देखिए यहां चार फंदा बनाए हैं उसमें देखिए चार फंदा पहले से बना हुआ है अब यहां देखिए चार फंदा बना हुआ उससे पहले बला जाली में दो फंदा बढ़ा देगे दो फंदा देखिए बढ़ा दिए अब चार जो बना हुआ था नीचे से उसको बनाएंगे चार जो पहले नीचे बनाए थे उसमें चार फिर बना लेंगे दो फंदा आगे बढ़ा दिये हैं तीन फंदा हो गया चार फंदा जो नीचे बना हुआ था उस चार बन गया अब लास्ट में भी देखिए लास्ट में जाली में दो फंदा फिर से बढ़ा देगे दू पहले बढ़ाया थे चार जो बना हुआ था हुआ बनाए आदू बाद में बला जाली में दो फंदा बढ़ा दिये हैं इसी तरीका से पूरा धारी कंप्लीट होगा फिर यहां चैन डालेंगे दू चैन डालें अब फिर यहां चार फंदा निकालेंगे एक ही बार में बंद कर देंगे फिर यहां तीन चैन बना लिए फिर उसे फंदा में चार फंदा निकालेंगे एक ही बार में तार्ण को बंद कर लेंगे देखे, चार फंदा हो गया, सारा को एक ही बार में बंद कर लेंगे, फिर यहां चैन बनाएंगे, दू चैन बना लेंगे, तेन चैन, अब यहां देखे, चार बना हुआ उससे पहले बला में, दू फंदा बढ़ा लेंगे, दू फंदा बढ़ गया, देखे, अचार जो भी बना हुआ है जे बना लेंगे, पूरा लाइन इसी तरीका से बनेगा, चार जो बना हुआ है उसको बना लेते हैं फिर दूफंदा बाद में भी बढ़ा लेंगे देखे दूफंदा बाद में भी इसको बढ़ा लेते हैं देखे दूफंदा बाद में भी इसको बढ़ा लें इसी तरीका से पूरा बना लें देखिए पूरा बनके त्यार हो गया अब यहाँ देखिए तीसरा राउंड बनेगा बहुत ही सुन्दर लगता है बन जाने के बाद देखिए यहाँ बना लिए तीन चैन बनाएंगे यह विला पूरा लाइन इसी तरीका से जाएगा जितना लंबा चवड़ा आपको बनाना होगा उसी इसाफ से बनाना है जो फ्लावर बना है वही फ्लावर बढ़ते जाएगा वस उसी तरीका से बनाना है तीन चैन बनाएं फिर से उसी फंदा में चार फंदा निकालेंगे चारों को एक ही बार में बंद कर देंगी बस वही डिजाइन पूरा रिपीट होगा केवल फंदा बढ़ाते जाना है जो बीच में बनाए है वो फंदा को बढ़ाते जाएगी एवल लाइं इसी तरीका से बनेगा यहां देखे इसको हर बार 2 दू इधर बढ़ाते जाना है बस यही थ्यान देना है हर राउंड में दू दू फंदा यहां बढ़ेगा दू फंदा पहले बढ़ेगा और दू फंदा जो बीच में बना हुआ है उसको बना करके बाद में पढ़ेगा देखिए दू फंदा बढ़ा लिए अब जो बना हुआ है बीच में जितना भी है बना हुआ है सारा को बना ल दूफंदा पहले बढ़ा दिये हैं पहले वला जाली में जो बना हुआ उस सारा को बना लेते हैं उसके बाद आगे देखिए सारा को बना लेंगे देखिए सारा बन गया अब इजाली है दूफंदा बढ़ा लेंगे दूफंदा इधर भी बढ़ा लेंगे इसको एदम धियान देना है ने तो सिगूर जाए गड़ी जाएं दूफंदा पीछे बस बढ़ा लेना है बाकी सारा चीज जैसे पहले बना हु बनते जाएगा दू फंदा दू चैन यहां बना लेंगे फिर इसको इसी तरीका से बनाएगे तो तीन चार चार फंदा बनाएगे फिर इसको एक ही बार में बंद कर लेंगे फिर यहां तीन चैन बना लेंगे फिर उसी में इसको चार फंदा बना लेंगे तो इसी तरीका से ही सारा डिजाइन बनके तैयार होगा इसी तरीका से डिजाइन पूरा बनके तैयार होगा जितना लंबा चोड़ा बना सकते हैं तो यही बला डिजाइन बढ़ेगा तो दिखिए यहां तो इसको यहां बंद करते हैं बहुत ही प्यारा डिजाइन लगता है बहुत जल्दी बन जाता है थोड़ा सा उन से तो बनाईएगा देखिए बहुत ही प्यारा दिखता है इसका फाइनल लूप इस तरीका से आता है भूल्टा साइड इस तरीका से है यह बढ़ते जाएगा यह बढ़ते ही जाएगा थैंक यूँ